नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस Video में जहां हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे आपके vivo के फ़ोन में जो है ऐप को हाइड कर सकते हैं। तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे आपके vivo के फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हैं तो इस Video को एंड तक देखना। तो चलिए आज के इस कमाल की Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो अगर आपको भी आपके फ़ोन में ऐप को हाइड करना है ना, तो आपको क्या करना होगा, इसके लिए सबसे पहले तो आपको आपके vivo के फ़ोन में जो सेटिंग का जो ऐप होता है ना उसे ओपन कर देना है। अब जैसे आप सेटिंग ऐप को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है जिसका नेम है ये रहा, आप देख सकते हो फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद भी आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो है ये वाला ऑप्शन आप देख सकते हो, प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन, इस पर क्लिक करना है। तो अभी आप देख सकते हो ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है, ये इसीलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि अभी तक मैंने जो है पासवर्ड को सेट नहीं किया। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर जो है पासवर्ड को सेट कर देना है, जो भी आप पासवर्ड को लगाना चाहते हो आपके ऐप को हाइड करने में। और उस पासवर्ड को लगाने के बाद फिर एक बार आपको उस पासवर्ड को लगा देना है, जिससे कि आपका जो ये है वो ऑन हो जाएगा, यानी कि आपका कोई भी एक पासवर्ड सेट हो जाएगा। और जैसे ही पासवर्ड सेट होता है तो उसके बाद में आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस अभी दिखाई देगा। सो गाइस, तो अभी आपको यहाँ पर जो है ये hide app वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे hide app वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पर जो है सभी ऐप्स की लिस्ट आ जाएगी जो कि आपके फ़ोन में है। अब इनमें से आपको क्या करना है कि जो भी ऐप को आपको हाइड करना है उसे सिलेक्ट कर देना है। जैसे कि मैंने अभी आपको बैटल बी जी एम आई का सिलेक्ट कर दिया है और यहाँ पर मैंने ओके पे क्लिक कर दिया है। तो अब आप देख सकते हो कि अभी हमारा जो बी जी एम आई का ऐप है ना वो अपने फ़ोन से हाइड हो चुका है। और भी ऐसे ही आपको अभी ये कैंडी क्रश किया, अब आपको सिम कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो हमारा जो कैंडी क्रश का ऐप था वो भी हाइड हो चुका है। अब बात आती है कि हिडन ऐप को आप देख कैसे सकते हो और क्या एक्चुअल में app hide हुआ या फिर नहीं, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो आपको आपके फ़ोन में बैक कर देना है। उससे पहले ऊपर की तरफ आपको दिखाई देगा व्यू हिडन ऐप्स, आपको इसे ऑन कर देना है। जैसे आप इसे ऑन करोगे तो इसके बाद में आपको यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो बी जी एम आई और कैंडी क्रश का ऐप है ना वो हाइड हो चुका है कम्प्लीटली। आप ध्यान से देख सकते हो यहाँ पे कोई भी ऐप नहीं दिखाई दे रहा है, ना कि बी जी एम आई और ना ही कैंडी क्रश। तो अगर आपको इन्हें देखना है तो आपको क्या करना है, नीचे से ऐसे दो जो फिंगर्स है ना ऊपर करने, जैसे कि अभी मैंने किया। तो अभी जो आपको ब्लैक स्क्रीन दिखाई दे रही है ना, वहाँ पर आपको पासवर्ड को सेट कर देना है और पासवर्ड को लगा देना है। और जैसे आप पासवर्ड या फिर फिंगरप्रिंट लगा दोगे ना आपकी फ़ोन की, तो उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से हिडन ऐप्स जो है वो आपको आपके फ़ोन में दिखाई देंगे। तो यहाँ से आप जो है आपके हिडन ऐप्स को एक्सेस कर सकते हो। अगर आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.